जब रफी साब ने सिर्फ घर का बना दाल चाल खाने के लिए हवाई सफर किया, महुंद रफी साब बहुत कम बोलने वाले, जरुरत से ज़्यदा विनमर और बहुत अच्छे इंसान थे, ने तो उसरा और से गेट पीते थे, नहीं पान खाते थे, बोलीवट की पार्टियों में भी जाने का उन्हें कोई शॉप नहीं था, घर पर सिर्फ धोती कुर्ता ही पैनते थे, लेकिन जब रेकोर्डिंग पर जाते थे, तो हमेशा सफेद कमीज और पतलोन पैना करते थे, मुहमद रफी के करियर का सबसे बहतरिन वक्त था, 1956 से 1965 तक का समय, इस बीच उन्हो बहुत उंदा बना करता था, लेकिन सिर्फ महमानों के लिए वो खुद बेहत सदा खाना पसंद करते थे, एक बार का किस्सा है कि वो ब्रिटेन के कॉन्वेंटरी में शौक कर रहे थे, और यहां का खाना उन्हें रास नहीं आ रहा था, उनकी बेगम बिल्किस भी उनके सा थी, लेकिन मन मार कर वो जैसे तैसे खा रहे थे, मौमन रफी की बहु, और उन पर एक किताब लिखने वाली यासमीन, खालिद रफी अपने शोहर के साथ लंदन में उनसे मिलने पहुंची, तो रफी साब बेहत मायूस और थोड़े खराब मूड में थे, इसका कारण रफ यासमीनी का हां क्यों नहीं, तो रफी साब बोले चलो लंदन तुमारे घर चलते हैं, यासमीनी थोड़ा हैरान, परेसान होकर घड़ी देखी, ठीक शाम के चार बज रहे थे, और रफी साब का शोहर ठीक साथ बज़े सुरू होना था, कोवेंटरी से लंदन आने जाने मे से पहले वापस कोमेंटरी लोट आएंगी, मुझे घर का बना दाल चावल खाना हैं बस, आखिरकार रफी साब के आगे किसी की भी नहीं चली, रफी साब उनकी पतनी बिलकिस, खालीद और यासमीन बिना किसी को बताए अपने घर लंदन उल्टे पैर वापिस रवाना हो लंदन में अपने घर पहुँचकर यासमीन ने उनके लिए चट पर दाल, चावल और चटनी और प्यास टमाटर का सलाद बनाया और उनके शोहर खालीद ने यासमीन की मदद खाना बनाने में की और रफी साब को खाना परोसा और उन्होंने जम कर भोजन का आनन्द उठाय रफी साब ने घर का बना खाना लंदन में खाकर यासमीन को बहुत दुआएं दी और ऐसे लगा कि जैसे किसी बच्चे को उसकी पसंद का खिलोना मिल गया हो और रफी साब ठीक साथ बज़े शोह करने के लिए कौमेंटरी भी वापस आ गए जब उन्होंने कौमेंटरी ल आस थाया देशवक्ति या फिर गाएगी का कोई भी रूप हो भजन, कवाली, लोगगीत, शास्त्रे संगीत या गजल रफी साब के तरकस में सभी तीर मौजूद थे ऐसे थे हमारे सब के दिल अजीज महमंद रफी जिनकी सिने में एक बच्चे का दिल भी धढ़कता था